के आउरंग जेव भी तैसे खाजा दानधे विच्चो शीते गुरु तेख भाधर साव वी एसशे लड़ी दे विच्चो गुरु परम्परा देव परसन पर जेडा कनून गुरु अर्जन साब नो शहीद करन समय वरते आ गया ओक लून गुरु तेकभाद दर साब दर समय क्यों न वरते आ गया उन्हादा खून क्यों डोला गया कि हो सागदा है गुरु साब नो रावी दे विच्छरोड़न तो पहला होत शदद कीता जान दा पहला में जो कुछ मिनू लगदा है कि इनना दो विदवान सजना ने कीता है, अजे तक कसी उत्तो अगे नहीं चल सके, जा कह सकी है कि एक पूरी मीनी वहती है। बहुती इस्तकार जोग, गुरू रूप, गुरू स्वारे खाल साजी। आओ सब तो पहला गुरुदेब पाश्चा दी बक्षिश, मुकदस, फते बलांद करिये प्यार साहत अकना जी वाहिगुर जी का काल सा, वाहिगुर जी की फते। हर साल जदोसी, शहिद्दां दे सर्ताज, पंचम पाच्छा, गुरू अर्जन साहब दा शहिद्दी दे हाडा मनोने हा। हर साल जीवन दे उपपर, शहादत दे उपपर, शहादत दे कार्ना दे उपपर तकरिबन हर कथा कार्ण, हर परचारक, हर रागी ते टाड्डी वीर जेड़ा है। वो किसे ना किसे रूप दे वज़ परचार करदा है, यह वख्यान करदा है। मूल रूप दे विच जदो सी शहादत दे कारना दे वाल आउने हैं, ता ओ दे विच साड़े सामने दो लड़ियां बन जन दियांने मूल कारन दे सह कारन, सह कारना दे विच असी इर्थी चंद, सुलही खान या फिर बीर बाल दे गाठ जोडनू वेख दे हैं, एक गाठ जोड़ दे विच सी काना, पीलू, चज्जू ते हसन, जेड़े चार कवी अपनी कविता साहिप श्री गुरू गरंसामा राइदे च दरज करोणा चाउंदे सी, एक तड़े दे रूप दे विच सी उन्ना नू वेख दियां, फिर उन्ना दे नाली जोड़े आएक ह और तड़ा, चंदू, मुर्तजा खान, एक वक्रा तड़ा बन जाना है, ऐसे तरह जड़े होर कारण ने, छोटे छोटे जोटे वो अनिका कारण ने, जड़े सह कारना दे विच आजान देने, पर इना दे विच्चो किसे भी एक दी पूम का जड़ी है, उन्हों से नकार जिस तरह काफी समा पहला पंजाब दे विच्च सुष्मा सवराजने गल कैसी के चंदू दा गुरू साफ दी शहादत दे विच्च कोई दोश नहीं है, सो ओ कारण, मूल कारण जब बड़ा कारण ना होए, पर उसनों दोश तो मुकत नहीं किता जा सकता, पर जोड़ों सी मूल कारण बड़ा होना है, तो अन दे विच्च जिन्नें भी हर साल आसी वख्यान कर दे आगए, कह सकते ज़िए ज़िनें भी परचार कीता जन्दू दे विच्च जब दूबड़ा आज तक मूल कारण दोपर जन्ना सब्त भड़ खोज कारज कीता है, बेशक हर वरी मेरे और के परचार के भी कहिंदे ने के गुरु अर्जन साब दी शहादत दे उपर नमी खोज, नमे विचार, नमी गल, नमा रूप पर मिन्नू जो लगदा है जो होन तक डक्टर गंडा सिंग होना ने ते सरदार कपूर सिंग होना ने गुरु अर्जन साब दी शहादत दे बारे जेड़े कह सकते हो के सरूत, मूल रूप दे वचे फार सी दे सरूत, ते उनना सरूतां दे विच्चों गुरु साब दी शहादत दे कारन, ते उनना कारनां दे विच्चों शहादत दी किरिया, के में शहीद कीता गया, जो कुछ म मैंनों लगदा है कि इनना दो विदवान सजना ने कीता है, अजे ता कसी उत्तो अगे नहीं चाल सके, जा कह सकी है कि एक पूणी मीनी वट्टी, जिनना का अरज इनना इत्हास काराने कीता है। सो वैसे ता जेसे लिए दबस्ता ने मजाहिब अंग्रेजीन वाद जड़ा के डेविड शिया ने कीता है। जो दो दे विच नानक पंथी चैप्टर दे उपर डाक्टर गंडा सिंग ने टिपनिया कीतिया सी ता गुरू अरजन साव दी शहादत दे कारनां दा काफी सारा ख इस तो इलावा सरदार कपूर सिंग होना दी साची साखी जिन्ना ने किसे ने किसे रूप दे विच जदो गुरू साब दी शहादत दे हुकम दी गाल कीती ता ओदे विच सियासत वाबा यासा बलीक और ओदे नालाली मक्तूबात दे इमाम रबानी जेड़ियां शेख एम पर जिच सियासत ओदे मंगोलान दा कनून एक मूलकार नान गोर वक्री लड़ी बढञ जनदी है इन्हां दे नाल एक लड़ी बाण Now aHamad Sade ज्दो अधी नाल मुहमदबाकी बिल्ला अधी शेख फ्रीद बकhári this औरा सर्दार कपूर सिंग्ह बहुत वदियां फ्रदी जड मैं पहिला की है मैं दोबारा फिर दोहरा दे मां के शायद उनने दी कीती खोज तो बाद ऐसी एक कदम भी अगे नहीं पूट सके खेर जिस विषिद उपर मैं तो हडिनल कुछ वचार संजे करने ने मैं सर्फ एस विषिद उपर वचार संजे करने ने के जेडा है, तो ड्क्तर गंडा संग ने में किता है, और उसना जिकर जेडा सर्दार कपूछ संग उनाने में किता है जब युद नियुद में गुरू साथ जासा की किमे बनानी लुद में अदिन जेडागरु उनुद गुद जयुद में अटेeren So, एपने हम दी विच एक थोड़ा वक्रा विशा है So, पहली कालते है के जदो असी बंसावली विखनी हुगे ने में रगदाए के जड़े तारीख दे सरौत होनें साडे को जड़े तारीख सरौत होनें उनना दे विच्छो एक लाइन दे विच्छो बहुत बहुत लड़िया निकलाओं दियाने मिसाल दे ता उरते एक जगा दे उपर ग्यानी ग्यान सिंग तवारा एक गुरू खासा दे विच्छ बाबर दी आमद दे बारे के शबद वदे ने के पड़ पोत्रा बाबर मुल्क नू पते कर चड़। उन तुसी वेखो के बाबर पड़ पुता की दा, तैमूर दा तैमूर केड़े खान दान दे विचो मुगला दे विचो, मुगल कौन मुगल, चुगता चैगता ही खान चैगता ही खान कौन चंगेज खान दा बेटा तो अपने आप देच एक लाइन दे विच्ट उसी वेखो गे तो हास दी एड़ी वड़ी लड़ी जोड़ जन्दी है जड़ी आता रही है तकरीबन कह सकते हैं कि जदो बाबर हमला करता है पंदरा सो भी तो बाद पर ओ शुरू कितो हो जन्दी है बारा सो छे तो भी पहला सो एस करके हुण एस लाइन वसी वेखी है तो एस लाइन दे विच्च पूरी वंच परमपरादी जड़ी खो जाओ करनी पर वेखी सो एजड़ा कनून है जिस दे ताहित गुरू अरजन साब नो शहीद कीता गया एदे बारे थोड़ी जी अज़विचार चर्चा करनी कोशिश करांगे क्योंकि एतात्थ बहुत एहम है सो पहली कालते मंगोलिया चीन रूस कजाकिस्तान एदे विच एक छोटा जादेश मंगोलिया ग्यारवी ते बारवी सदी दे विच तातार उस तो अलावा हूर भी कई छोटे छोटे कबीले सी जिननान यह आपस दे विच बहुत लड़ाईया होंदियां सी और जड़ी कबाईली जाँ कबीले आदी जंग होंदिया है ओ जगा दा कब जा अपने कबीले नो वड़ादस होना जा फिर छोटे कबीले आपर काबस होना उनना जंगान दे कारन उस वेले वी उनने सी उनना दे वीच एक व्यक्ती जड़ा सी गा उस दा जड़ा नाम सी गा उसी खाबुल सो खावुल खान होना है वेचे जड़े शेमियन जड़ानी और देक बायली रह रहुतां सी, ओरुँछा पूजाय करतें सी, पूजाय करतें सी, पूजाय करतें तो डर्दें सी, गोड़ानी पुजाय करतें। कर दो कर दो दो अधासि ज़िभा आपने बेटे जैसु काई नाल काफी ज़्यादा अलाकियां आपने डेसु कहायां। जितना हासल किती है, को यश समय बाद एदी मौथ होगी ते उस्तो बाद जएसु का अला पना ग्agình का MICHAEL के मुखी बने गया है एक होर विपना सी उस चाथ वाठार दा भी ऐदी। क्योंकर कबाली कि जगा उनदा भी जब तो और भी पूर्दा सी जदो वापस मुडिये ते उसे जित दी खुशी दे विच पुत्रदा नाम मी तैमुजन रख देता। इनना दा मैं पहला में गाल कीती है कि जड़ा कबीला सी ना ओ वहमी बड़ा सी वहमा दे विच जो अतश दे विच पूता परेता हूं दे जो बहुत सारा विशवाज सी उनना दा। तो एक नजुमी ने जो अच्छी ने कहा देता कि पुत्तर जड़ा है यह दे हाथ दे विच एक लाल निशान है जी दे तो यह लगदा है कि बड़ा नाम वाला होवेगा। ठो तेरा साल साल दे उमठे विच इनन्व जड़ा दा बेटा सी गा जेस्ता नाम तैमोजजन रख्या गया। अबीं ओन नहिवायि कोड़ूदी… ज़त उद वेख होगया उस और दानाव बार काई सी कुदरती सारे पर वारदिनाल मिलके इन एक ताकत मिली ते इने होर छोटे कबीलया दे उपर कबजा करना शुरू कर देता काफी सारे कबीलया दे उपर जड़ो इसमे कबजा कर लिया ते कबजा करन तो बात फिर एस ने तकरीबन 1206 दे विच अपना नाम रख्या गैंजिस बेसिकली एंगिस नाम है तुर्की पाशा तो आया है जिननों सी चंगेज खान कहीं ने चंगेज खान तुर्की पाशा तुर्की पाशा है तुर्की तुर्की पाशा है तुर्की तुर्की पाशा है तुर्की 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 तुर जान पुआला, तो खेर एको ना दा आपने विशा है, आसी उन्हों ना छेडिये, तो एजड़ा चंगेजखान सी, इन्हे अपने राज नू चंगी तरह ना चिलाउन दे वास्ते, चिलाउन दे वास्ते फिर इन एक कनून ना दी कताब बनाई, एक इन्हे आपनियां लिखत जान दा सिंग रहा किता, जिसनों क्या जान दा सी, बलीक, ते एक इन्हे ओदे विच्छों बलीक विच्छों काड़े के, केड़े फैसले केमे कीते, जान केड़ी सजा केमे दिती जावे, उस दा इन्हे नामकरन कर देता, जासा, जो एक मूल रूप दे विच्छ जो दोसी गुरू अरजन साब दी शहादत दी गल कर दे हैं, ते जेड़ा शबत यासा होंदा है, उँ चंगेज खान दा पैदा कीता है, जोन एह हिंदोस्तान दे विच्छ केमे होंदा है, जोन ये कल लिए, के चंगेज खान ने 1218 दे वि जाए, जोन दोसी इन ने बारे पढ़ो ने के हो, ते मैं पहला भी दस से आए, के इन ने जेडिया रहु रहतां सी, जेड़ा इन ने कबाईली जीवन सी, उनन दे विच्छ इनन दे अपने विश्वास सी, जोन ने इसलाम तर मतार्न कर लिया, ते उदो फिर इनन दो के जेड़े कबीले दे कुछ फैसले हं दे सी, उपनिया कबाईली रितियां दे मताब कर दे सी, ते जेड़े वड़े फैसले हं दे सी, उनन दे चे काजी दे कोलो वीस लाल लें दे सी, और ओदे विच्छ जेड़ी सजादियां मनोतां सी, उनन ने जादातर अपनिया का फते कीता हिंदोस्तान तक बहुत सारी कताब बांदे विचों ने केड़े-कड़े अलाके फते कीते बहादर जर नायल दे तौरते जगना जानदा है ओधी जंगी नीती दे बारे एक गल बड़ी मशूर है कि ओ दुश्मन नो पिच्छे नी सी छड़दा पाव के अपने प अपने कबीले दे पूरी तरह देना लागू कर देता बारा सो स्ताई दे विच जगेज खान दी जड़ी है ओधा एक बेटा जड़ा सी गा ओधा नाम जोची खान सी ओपहला ही मार चुका सी दो पुत्रों दे हो सी ओना दे विच्छों एक सी उगोदाई खान ते एक सी चै चैकताई खान सी गा एक पहला ही समरकांदे अलाके दे विच इनने काफी सारे कबीले जड़े सी ओफटे करके अपना छोटा जा राज स्थापत कर लेया सी सो चंगेज खान ने जड़ी अपनी वरास्ती राज सी ओगोदाई खान नो दिता जड़ा मेरे ख्याल देना बहु जड़े ग्यांसिंग वरते है उताड़े दमाग दे चा गया होगा कि होन एच गटता परवार जड़ा चैकताई नाम है उत्थोए दी शुरुआत हो जड़ी होचन दी है अगे आजानने है जेका ना असी बाबरता के चलेना है ते फिर असी आजानने है कि ए जड़ा चैकता ही खाने है एदा जड़ा अपना बेटा सी कोई बेशा के दिये कई अउलादां सी पर कोई ज़्यादा कावल नहीं सी ते इनने अपने पुत्रे जिसदा नम कारा होल्गू सी अपने जिऊंदे जी ही अपने राय दिवसियत अपने पुत्रे दे नाम कर देती सो सबरकाम दे विचे कारा हूल को जड़ा सी गा वोदा राज हो गया ते ओसे समेई जड़ा अमीर तुरगाई ओ इनना दे कैसक देओ के नान के परवार देना इन दे रिष्टे पड़े सी के होन तुसी ओस्ट रेडिशन दे विचे जा मंगोलियंस दे विचे एपईला नाम सुड़ोंगे अमीर तुरगाई जड़ा अमीर तुरगाई है ओधी जड़ी वाइफ है उदा नाम सी का ताकीना खतून ते इनना दौआ दे का रहा है जिस पुत्तर ने जनम ले आए ओदा नाम रख्या गया तैमूर जिसमसी तिमर लंकर के भी जान दे है होन तुसी हिसाब लालों के केस तरह आंदे नाल एजड़ा परवार तुर्की दे विचे उन्दा समरकां दे लाके दे विचाजन दे ते फिर उस तो बाद एजड़ा सारा परवार ते उस परवार दे विच्चो अमीर तरुगाई है ते अमीर तरुगाई दा अगो बेटा तैमूर है तिमर लंग खान होन तुसी वेखो के जदो बाबर हिंदोस्तान ते चड़के होंदा है ते ओस वेले जड़े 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 शब्दवर्दे ने तवारी गुरू खासा दे विच्चो ओ कहिंदे ने के समरकंदी वाले तैमूर चुगत्य मुगल दा पड़ पोत्रा बाबर मुल्क फते कर गया उन سारिया चीज़े जड़के हैं थे जड़े स्वे जड़े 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 जांदी झाया कि या करोगे तैमूर चुगत्या की चैकताई खांदे प्र्वार्दे विच्चो समरकंदी जशला के राजकरदा सी मुगल क्योंके मुगल जारे मुगलीन जड़े लोग को ने अन्य वास्ते मुगल हरते वरते आ गया अ कि ने वो गया हो क्योंके तैमूर को की ने में ले बादी design काफ़ की थे मिर्जा ते उमर शेख मिर्जा दा बेटा सी जहीरुदीन मुहम्मद बाबर सो पड़ पोत्रा बढ़ गया ना ते मूर दा सो हून तुसी वेखो एक लाइन दे विचे ग्यानी ग्यान सिंग हुणा ने किन्ना कोज समझा देता जेकर खोज करनी हुआ के समर कांद वाले चगते मुगल दा पड़ पोत्रा बाबर हुण एक गल वेखो के पहली वरी मीर शबद जेड़ा है गुर्बानी दे विचे गुर्नानक साब ने बाबर दे बारे बरते है कोटी हु पीर वर्ज रहाए जा मीर सुने आता है और मीर शबद भी ऐस परवारदे नाल ही लगणा शुरू होया है जेड़ा तैमूर दा बाप सी ओदा नाम सी अमीर तरगाई और अमीर तरगाई तो बाद इणना दे परवारदे नल मीर शबद जुड़ा है जदो तैमूर्दी मौत भी होई है ते जित्थे उसनों दफन कीता गया उसनों भी गौरे अमीरी क्या जबना है सो मीर शबद एस परवार देनल उदो जड़या है जड़ा गुर्णानक साबने वरते है मुंगोलियन दे वास्ते भी गुर्णानक साबने मुगल शबदी वरते है के जमकर मुगल चड़ाया सो एक गाले मेरे ख्याल देना समझ आगी होईगी थानू होन बाबर जड़ है बाबर उपर जाके मुगल है मुंगोलियन परवार दे विच्चो है ते ओधियां में जेकर तुसी ओध समय दिया लिखता पड़ो ते बहुत थामान दे उपर तहानू जिकर मिलेगा कि ओवी कनूना दे विच्च अपने जड़े मंगोलियन कनूने जड़े चंगेज खान ने बनाए सी जड़े जासा नाम दी उनना दी किताब सी ओधे अधियन ही किसे नो सजा दिन दा है ज़ा कोई कनून बनाओ दा है अगला होन अग़ो बाबर बाबर दा बेटा हमायू हमायू दा बेटा अकबर होन अकबर दे बारे जेकर तुसी खुलास तो तवारीख दे विच पड़ो सुजान राए पंडारी दी ऑब हमाते लेखदा के अकबर ने जिन दे आ Μचार आ कीता कीसी ओधे चङचंगेज खां दे kyनूना दी कताब और दी ऑदी पालसी ओदे नून ती निती उस्वे चणगेज जिन दी लिख्या गया जे तुसी एक और पार्ण वारे खनी हो ता मैं तनु दासता है महावद दे को लो कह सकते हो के बारा हो गया थोड़ा गुसे चा गया हाथी जड़ा सी पढ़क गया ते बैरम खान दे उपर हमलावर हो गया ते बैरम खान नो ए शक पह गया के शायद अकबर जड़ा है ओ मिन्नू ओस शाही हाथी दे रही शायी महावदेराई मरवोना चाहूंदा है ते अकबर ने आप ही ओ जड़ा महावद सी ओ बैरम खान दे हवाले कर दिता है कि जे तेनू लगदा है कि एधी खता है एधी गलती है कि तू इसनू आप सजा दे दे पर ओ ना लखदा है कि बैरम खान ने उस महावत नू चिंगेजी नीती दे खलाव सजा दिती जिस करके अकबर दा मन उदे तो बहुत चुक्या गया ते अकबर ने उसनू कोज खर्च दे के हजवल तूर देता बहरम खान और एह ऐहम गल है एह ऐहम गल ऐस करके है के महावत नू सजा देनी ते चिंगेजी नीती दी गाल कि थुआ दी और ओएस करके जरूरी है के एह जिड़े साशक परवार सी मुगल परवार जिड़े बाद इसलाम ग्रहन करदेने जिड़ा राजे दे हाथी दा महावत हुंदा है उनने राजे वाल पिठ करके बैठना हुंदा है ते राजे वाल पिठ करके बैठन दी कह सकते हो के जड़ी ज़ा ताकत कहलो ज़ा हाक कहलो ज़ा अधिकार कहलो किसे आम व्यक्ती दे को ओल नहीं है गा कि राजे वाल पिठ कर सके דे सामने सांते स्लामा मां चोक के करनी है पी निया ने जिसनो फरशी सलाम किया जना थै सो जेड़ा राझे दा ऐस परंपरा दे विच मैं ए जड़ी मुगला दी इसलामक परंपरा है ए दे विच जेड़ा राजे दा महावध होंदा सी हाथ थी दा संयद प्रवार दे विच्चो होंदा सि लोड अएदा मतलब कि महावत तारमक व्यक्ती सी उन्नु सजाच चंगेजी नीती दे उन सारे ही देनी पहनी सी यम्यक मैं पहिला दसी है कि मंगोल कबीनले दे लोख अपने तारमक व्यक्ती जिनना नू बिक्की के जन्दा सी उनना नू सजा वो अपनी नीती दे उन सार दिन्दे सी कि उनना दा खून ना डूले सो एथे तुसी खुलास तु तु तवारिक पड़ोगे सु जान्राई पंडारी दी ते तो हाड़े सामने दो गलास पष्ट हो जाने गिया के अकबर भी चिंगे जी नीतीनों मानदा है होन अकबर ते अकबर तो बाद जो दोस्ता बेटा जहांगीर होन जहांगीर दे समय खुसरो दी बगावत होन ए दो तिन कलना बढ़ियां एहमने के जिख्वे ने तुस्सी कह सकती है के जहांगीर ते जहांगीर तो बाद जड़ी बगावत हों दी खुसरो दी ओस बगावत दे विच्छ तेन बंदिया नो होर सजावादे तियां जान दी उन सजावादे विच्छ की य сами एक तह़े ने हाक दे विच दुआ कीती है ता उसनू पैसे देके खाजली तोर देता जन्दा है देश निकाला करता जन्दा है इह चिंगेजी तरीका तार्मक वेक्ती नू सजा देनदा उस तो बाद दो होर वेक्ती ने जिनना दे विचे एक है अब्दुरहीम एक है हसन बेग ए खुसरो दे खास साथी ने इननो भी गर्फतार कीता जन्दा है ते फिर जिदो तुसी इनन दी गर्फतारी दे बारे खुलास तु तवारी एक दे विचे सुजान राए पंडारी नू पढ़ोगे ता उस दा जिकर करदा बड़ा वदिया लेखता है कि इन्दा के चंगेजी नीती दे मताबक इनना नू जहांगीर दे खब्बे पासियों पेश कीता गया ते उस्तों बाद एक नू बल्द दे ते एक नू खोते दे जेडा सीगा ओदे विचे चमडे दे विचे मड़ देता गया ओन तुसी फिर आपना त्यान लेके हो बहुत सारे साड़े प्राणे परचार का ने एक अल परचलत कर देती के गुरू अरजन साहब नू गव दे चमडे चे मड़न दे जेडियां कैसा दे त्यारियां हो रही हैं सी ते ओ इशनान करन चलेगे इते होन गाल समझन दी लोड़ है के ए जेड़ी गव जांबल्द दे चमडे दे विचे या खोते दे चमडे दे विचे जेड़ी मरं दी गाल है ओ खसन बेग दे अबदलरहीम दे बारे है ना के गुरू साब दे बारे एक गल हो रही मैं कल सबस्ट करूंगा जेड़ी जर्माने दी गाल भी कोश्ट थामाते चल दी है के गुरू साब दो जर्माना कीता गया ओव जर्माना किना नो कीता गया ओव यसे तरह दी एक दुबदा है सो होन अगे ऐसी आजने है के जेड़ा हसन बेग ते अबदलरहीम इन अनुच अगेजी नीती दे मताबक मार देता है जन्दा है होन उस्तो अगे इस तो पहला शेख नजाम थाने सरी दी गाल भी यसी कर चुके है होन उस्तो अगे जेएसी पढ़दे आए ते स्ताई अप्रेयन नुच जो किया तरीका ने मताबक मार श्ताई अप्रेयन नुच जड़ा जहां गीर है ओ खुसरो दा पिच्छा करदा होया गोईंद वाल दे को लो लाग दे और उदो गुरू साब दी गर्फतारी दा कोई ह होकम नहीं जेडिया में सजावा दी गाल कीती है ए सजावा जेडिया ने एक मई नुच दिती है जान दिया ने गुरू साब दे फर्मान जारी करंतो बाद चब्भी मैं नुच जड़ा जहां गीर है लहौर तो चला जन दा ते गुरू साब नुच गर्तार कर देने मुर्तजा खान दे बाद दे विच चंदू दी हवैली दे विच तसीह दे जन देने होन मैं तोड़ गल करूंगा थोड़ी जीत उसके जहां गीरी दे विच्छो फारसी है हो सगदा है क्योंकि मेरी ये कोई मात पाशा नहीं हैがी मां बोली नहीं है उधे करके हो सगदा है कि जेड़े वीर फारसी दे जानकार नहीं हो सगदा है मेरे पढ़न दे विच एक-द एदा मतलब है कि जित्थे खुसरो ने पढ़ा किता जाफरान केसर नू कहा जन्दा अंगुष्टे कहा जन्दा छोटी उंगली नू के एस ता आरमक गुरू ने अपनी छोटी उंगली दे नाल खुसरो नू के सरदा टिका लाके फते जाबी दी जा कह सकते हो के चंगा शगन करके उस दी जित्थी काम ना कीती एह है गुरू साब दे परेड़ा दोश लाया जन्दा तुझके जहां गिरी दे मताबक होन अगे जाके लिखदा है फिर जड़ा गुरू सरदीदे वलो जेडियां चिठियां शेक फ्रीद बखारी नू लिखियां गईयां उन्हादे विच की कुछ सी जड़ा जहां गी रहे इससे तुझके जहां गिरी चलिखदा चुनाचे बिसियारे अज सादा हिंदू बलके नदा मुसलमाने इसलाम रा मुकाइदे अतवार उजायो खुद साथता कूस पीरी उवलायत वा बलंद अवाज़ा गरदानी दा बूदू उरा गुरू मी गुफतंद वा अज अतराफो जवानब गुलान गूल परस्ता बूद रजू अवर्दा इतकादे तमामू उजहार मी करदंद अजशी चहार पुष्ट उदकान र गर्म इंदाश्तन था और केंदा है के ओस ने गोएंद वाल दे रहनवाले काफर गुरू अरजन साभ दे बारे कह रहा है के ओडी जडी एच चूट दी दुकान सी दा दुकानने बातल तो केंदा चार पीडियां तो चल रही सी कोई शाक नहीं है के गुरू अर्जन साभ तो पहले ना साड़े चार गुरू साहबान और हो चुके सी चार पीडियां तो ये दुकान चल रही सी ते ओस ने हिंदुआनों नहीं बलके पोले पाले मुस्लमान नुमी अपने पिछे लाले आ सी एदा मतलब के तार्मक तोरते ओ गुरू साब दी सक्षियत मु कबूल कर दा है कि लोग बहुत ज्यादा पर बावत संद्ध जे करे दा पंजाबी नवाद विखना वे ते इंचे बन दा है कि बहुत सारे बेसमझ आते मूर्ख मुस्लमान नुमी अपने पिछे लाले आ सी और जड़े मुस्लमान गुरू साहब दे पिछे लगे साइमीय अमीर तो लाएकि होर भी कई उना तो कोई बेसमझ सी ते ना कोई मूर्ख सी अधा मतलब किते ना केते हो दे मान दे विच सी के गुरू साब दे पर चार दा जड़े असर आ ओगेस रूप दे विच ते किन्ने वड़े रूप चोर रहा फिर अखीरते जाके जदो गुरू साब नू शहीद करंदा जड़ा होक्म दा ओधा शब्दा फुर्मूदम के उन रा वाब blame सियासत वब जेसा रसानद फिर में होकम दिटा कि गुरू नो सियासत वब यासा दा जड़ा कनून है ओदे अ दे जड़ा हो कतल दिता जा ंबार्य होन तुह सारी काल हुप söyla समझगे होग तार्मक रहबर तसलीम करके ओ गुरु साब नू सजाता मौदी देना चाहूंदा है शहीद करना चाहूंदा है और ओ सजा ओ देना चाहूंदा है जी देना खून नाडुले तती तवीते बठोना ए जेकर तुसी जासा दियां तरामा जडिया दंडावली ओधिछ पड़ोंग जहांगीर चला जन्दा है उस तो बाद 3 मई 1606 नू गुरु साब दी जडिया शहादत हुंदी है शहादत दे बारे जड़ी उदमा तो तवारीख देविच सोनला सूरी लेखता है किन्दा है कि कोज सक्तिया करनतो बाद ओसमा पूर्खनों दर्यावी देविच रोड देत गया ऐसे तरह पंथ परकाश देविच रतन सिंग पंगू लेख देने की गुरु अरजन दर्याए ना रूडियो ऐसे तरह बनसावली नामे देच केसर सिंग शिबर लेख दा है कि बद्दे ही दिते नदीर उड़ाए पर ओ एक गल होर का अरजन दा है केसर सिंग शिबर के एक मुगले काफर ने मंदा अलाई एक चोट परवटे उपर आए लगी और एस तो लगदा है के हो सकदा है गुरु साब नू रावी दे विच रोड़न तो पहला होर तशदद कीता जान दा पहला मी बहुत कीता जा चुका सी पर परवटे दे उपर जड़ा सी गा पत्थर सुरुत ता चुँदा है सो एक तानू मैंनों लगदा है के समझन दे विच कोज असानी होवेगी के एक कनून जड़ा चिंगेज खान ने बनाया सी ए एथे पहुंचिया के में और अगला स्वाल जिसना जवाब मैं काल देन दी कोशिश करूँगा के औरंग जेवी तैसे पर जेडा कनून गुरु अरजन साब नो शहीद करन दे समय वरते आ गया उनना दा खून क्यों डोला गया सो एदे वास्ते कोशिश करांगे कल को जसरोता दी पड़ताल करिये सो एन्या कपेंतिया परवान फते दी सांच प्यार साहता खणा जी वाहिगुर जी का खालसा व झालसा जी वाहिए।